Hello guys, welcome back to our youtube channel. Guys, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं गाड़ी में बैठा हूं, तो जाहिर सी बात है आज फिर से एक बार मैं Renault triber के बारे ही में बात करने जा रहा हूं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो टाइम से मिलती रहे। गाइस, अभी मैं ट्रिप पे गया हुआ था, लगभग 100 किलोमीटर की ट्रिप थी एक तरफ से, मतलब 200 किलोमीटर बराबर हो गई। 200 किलोमीटर की कुल ट्रिप बनी, जिसमें से गाइस अब की बार मैंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया। गाड़ी से 20.3 के एम पी एल का माइलेज निकाला है। मुझे बहुत खुशी हुई क्योंकि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है माइलेज कैसे मिलता है गाड़ी का, कि आप गाड़ी को आइडियल कंडीशन में चला रहे हैं, कि आप गाड़ी की स्पीड मेंटेन कर रहे हैं, एक ही स्पीड, ब्रेक कम से कम यूज़ कर रहे हैं, तभी आप गाड़ी का, गाड़ी से माइलेज ले सकते हैं। और साथ ही साथ आपको पेशेंस भी रखना पड़ेगा, ये नहीं कि बगल से कोई गाड़ी निकली वो 100 प्लस की स्पीड से जा रही है और आप 100 प्लस की स्पीड आप भी ले लें, उसको ओवरटेक करें, तो ऐसे आप एवरेज बिल्कुल नहीं निकाल पाएंगे। सॉरी, एवरेज कह दिया, एवरेज हम लोकल भाषा में एवरेज ही बोलते हैं, लेकिन वो माइलेज होता है। तो एक्चुअल में होता क्या है कि अगर आप माइलेज गाड़ी से लेना चाहते हैं तो आपको गाड़ी को ऐसे ही चलाना पड़ेगा, आइडियल कंडीशन में चलाना पड़ेगा, स्पीड मेंटेन करनी पड़ेगी, पेशेंस रखना पड़ेगा। और कुछ लोग बोलते हैं कि triber जो है एवरेज नहीं दे रही है सही, 14 का एवरेज दे रही या फिर 13 का दे रही या 12 का दे रही। तो आप ये भी तो देखिए कि आप गाड़ी किस तरह से चला रहे हैं। आपको मैं प्रूफ दिखा रहा हूँ, आपको चलिए दिखाता हूँ आपको मैं प्रूफ कि गाड़ी ने एवरेज कितना दिया, डिस्टेंस कितना है। आपको झूठ लग रहा होगा तो आप देख सकते हैं। ये देखिए गाइस, 119 किलोमीटर की जो है ट्रिप थी, 2 घंटे 39 मिनट लगे मुझे। तो समझ सकते हैं आप मैंने कितनी स्पीड पे गाड़ी चलाई होगी। एवरेज कंजप्शन हुआ है 20.3 के एम पी एल का, और एवरेज स्पीड रही है 42.0 किलोमीटर पर आवर की। तो आप देख सकते हैं, मतलब इस बार मैंने सोचा कि मैंने एक भी वीडियो एवरेज के ऊपर नहीं बनाया है कि मैं गाड़ी से एवरेज कितना निकालता हूँ, वो कितना निकाल सकता हूँ। तो इस बार मैंने यही सोचा कि गाड़ी को मैं आइडियल कंडीशन में चलाऊँगा, कम ब्रेक का इस्तेमाल करूँगा और कम स्पीड, मतलब ज़्यादा तेज़ नहीं चलाऊँगा, एवरेज स्पीड चलाऊँगा।
तो उससे मुझे एवरेज क्या मिलता है। वैसे तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि 10-15 किलोमीटर आपको 10-15 किलोमीटर की छोटी सी ट्रिप कर ली और उसमें आप लोगों को दिखा दिया कि ये गाड़ी ने इतना एवरेज दिया, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जब आप लॉन्ग ट्रिप पे जाते हैं तभी आपको पता चलता है कि आप रियल में कितना एवरेज निकाल रहे हैं, कितना माइलेज निकाल रहे हैं। तो वही होता है गाइस। और जैसा कि जानते ही हैं कि नया साल आ चुका है और इसके Renault triber के प्राइस भी बढ़े हैं। वैसे तो गाड़ी तो एक नंबर है गाइस, कोई भी दिक्कत नहीं है। कम रुपए में आपको सभी फैसिलिटी मिल रही। हालांकि ये नहीं है कि आपने जो है किसी और गाड़ी से कंपेयर कर रहे हैं आप इसको, जैसे क्रेटा हो गई तो उससे कंपेयर कंपैरिजन तो है ही नहीं, लेकिन आपको इतने रुपए में इतनी सब फैसिलिटी मिल रही हैं तो कहीं ना कहीं तो ये लेने वाली बात है कि हाँ इसको ले सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा यूनिट सेल हो रही हैं इसकी। जैसा कि सबसे पहले जब स्टार्टिंग में आपने देखा ही होगा कि इसकी कई गाड़ियाँ आई, कई बंद हुई। डस्टर ने बहुत धमाल मचाया, डस्टर के बाद क्विड आई, क्विड ने धमाल मचाया, उसके बाद Renault ने triber को निकाला और ट्राइबल भी triber भी कंटिन्यू धमाल मचा रही है। अब इसका जो टर्बो वेरिएंट आने वाला है, अब वो कैसा होगा, फेसलिफ्ट इसका कैसा होगा, बस उसका इंतज़ार है। उसका जैसे ही अगर कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको ज़रूर आपको बताऊंगा। और आप गाड़ी से, अपनी triber से कितना माइलेज निकालते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइए। और मेरा ये वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट सेशन में ज़रूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो टाइम से मिलती रहे। चलिए बस इस वीडियो में मैंने इतना ही बताया आपको कि इस बार मैंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया। वैसे तो मैं 16-17 का एवरेज निकाल पाता था, लेकिन इस बार मैंने जो है 20 एवरेज निकाल दिया। मेरे लिए बहुत है, क्योंकि कंपनी क्लेम कर रही है कि ये गाड़ी 20 का एवरेज देती है, माइलेज देती है। लेकिन गाइस टैंक, कई लोगों ने ऐसा भी किया है, टैंक टू टैंक जो फुल करके माइलेज निकाला है, उसमें भी जो कंपनी क्लेम करती है उससे ज़्यादा ही माइलेज दिया है इस गाड़ी ने। तो कहीं ना कहीं ये तो चीज़ क्लियर है कि इसकी जो एमआईडी पे दिखता है, वो रीडिंग दिखती है, वो सही है, उसमें कोई डाउट नहीं है कि कम दे रही है गाड़ी। गाड़ी एवरेज अच्छा ही देगी, माइलेज अच्छा ही देगी गाड़ी, उससे अच्छा। बस कंडीशन ये होती है कि आप गाड़ी को कैसे चला रहे हैं, उसी के ऊपर सब कुछ होता है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।